हेलो वरिवान वेल्कम एक टावर चैनल सो आज मैं आई हूँ दा नेल बॉक्स में स्टोड़न को पैक्टिस करने तीसलिए मुझे बुलाया था नेल आट करवाने के लिए और मेरा भी फर्स ताइम था मैंने इससे पहले कभी भी नेल एक्स्टेंशन नहीं करवा है वह भी ए है नेल आट को टाइम था इसलिए जब तक में करवा रहे हूँ पेडिक्यूर करवाने के बाद सो फाइनली मेरा नेल आट शुरू हो गया है तो सबसे पहले उनने मुझे भूचा क्या आपको क्यों से से चाहिए और साइस कितनी चाहिए तो फेक नेल मेरे नेल्स पर पहले लगाए गए उसके बाद उन्होंने टूर्फ नेल्स कट किये मेजर्मेंट लेखे और उसके बाद शेप देना शुरू किया फिर उसके बाद जो नेल के प्रोसेस होती है क्रेडिक पाउडर वगरा लगाना यह प्रोसेस उने ने शुरू की और अच्छे से सारी प्रोसेस करने के बाद जेल पॉलिश मेरे नेल्स पे लगाई गई और बहुत ही सुन्दर शेड है यह डार्क रेड मरून और सिल्वर उस के साथ यह कॉंबिनेशन बहुत ही सुन्दर दिख रहा था और मेरे नेल्स फाइनली क्यों और करवाए गए इस तरह से हुआ मेरे यह नेल आट आपको यह नेल्स कैसे लगे मुझे जरूर बताना और मुझे इतने नेल लगाने के बाद जरा हेवे हेवे मैसस हो रहा था क्योंकि मुझे आदत नहीं है तो खुछ दिनों में यह निकालने वाली हूँ तो उसका भी प्रोसेस में आपको दिखाऊंगे कि नेल कैसे हटाना है यह एक्रेलिक वाले सो चरब फाइनली यह नेल हटवाने के लिए में आई हूँ फिर से दनेल बॉक्स में और सबसे पहले शुरुआत हुई है यहाँ कॉफी से उसके बाद जो मेरे फेक नेल्स नेल लगाए तो उसकी साइज कम कर दी है बहुत कि नेल्स को अची तरह से फाइलिक करने के बाद फाइनली आएक्रेलिक नेल्स रिमूवर जो कॉटन और फाइल पेपर के साथ मेरे नेल्स पे लगाए गए है और उससे बहुत ही हीट आती है नेल्स गरम हो जाते है और जो आइक्रेलिक का जो पावडर है वो इसली निकाल करने में हेल्प होती है तो इस तरह से फाइल पेपर लगा के कुछ टाइम के लिए मेरे नेल्स रखे गए कि अब हुआ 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 हु केसी है तो देखो अच्छे से यह कलर यहां पर निकल रहा है और उपर आए है सब पाउडर देखो इजीली हो गए अभी निकलना जितने नेलाट लगाने के प्रोसेस होते है उतने ही निकालने में भी बहुत टाइम लगता है सो इस तरह से मेरे फाइनली नेल्स क्लियर हो गए है फाइनल नैच्रेल नेल यह मेरे है तो कुछ इस तरह से मेरा यह नेल एक्स्टेंशन का एक्सप्रेंस रहा है नेल लगाने के भी और निकालने का भी सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाई बाई टेक केर